दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग Stone Age, प्रस्तर युग के बारे में डिस्कशन करेंगे। जैसा कि आपको पता होगा, प्राचीन भारत का इतिहास जो शुरू होता है प्रस्तर युग से शुरू होता है, या तो कह सकते हैं Stone Age से शुरू होता है। Stone Age शुरू होता है, फिर उसके बाद आता है आपका जो चालकोलिथिक एज, फिर Indus valley civilisation, Harappan civilisation, फिर जैनिज्म, बुद्धिज्म, वैदिक सिविलाइजेशन, ये सारे आगे आता है। तो मैंने सोचा कि पहले जो प्राचीन इतिहास का प्रस्तर युग है, Stone Age, उसके बारे में चर्चा करता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, ऐसा है जो हमारा प्रस्तर युग है, Stone Age जिसको कहते हैं, वो तीन तरह से है। मतलब क्लासीफाई अगर किया जाए Stone Age को, प्रस्तर युग को, तो तीन तरह के होता है। एक होता है पुराना वाला ओल्ड Stone Age, जिसको कहते हैं पेलियोलिथिक एज, और दूसरा जो होता है मेसोलिथिक एज होता है, मतलब आ, क्या कहते हैं मिडिल Stone Age, और तीसरा जो होता है नियोलिथिक एज, मतलब नया प्रस्तर युग। तो हम लोग पहले पेलियोलिथिक एज के बारे में डिस्कशन करेंगे, फिर मेसोलिथिक के बारे में डिस्कशन करेंगे, फिर अंत में नियोलिथिक के बारे में डिस्कशन करेंगे। पहले आपको ये समझना है लिथिक का मतलब क्या होता है। हर जगह देखिएगा पेलियोलिथिक, मेसोलिथिक, नियोलिथिक। लिथिक का मतलब, मतलब ये होता है स्टोन, ठीक। मतलब ग्रीक लैंग्वेज में लिथिक का मतलब ये होता है, मीनिंग ये होता है स्टोन। तो पेलियोलिथिक हो गया, पेलियो का मतलब होता है वेरी ओल्ड, तो पेलियोलिथिक का मतलब वेरी ओल्ड Stone Age, बहुत पुराना प्रस्तर युग होता है। तो इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। फिर उसके बाद मेसोलिथिक, मेसो मतलब मिडिल, तो बीच वाला Stone Age, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और अंत में नया प्रस्तर युग नियोलिथिक के बारे में डिस्कशन करेंगे। पहला चीज आपको ध्यान रखना है पेलियोलिथिक एज में, अभी पेलियोलिथिक शुरू होगा। पेलियोलिथिक एज जो होता है वो कब डेवलप हुआ था, कब विकसित हुआ था। ये जो पेलियोलिथिक एज है, जो बहुत पुराना प्रस्तर युग है, ये जो है आपका आइस एज में, बर्फ युग, बर्फ का भी युग होता था, ठीक। जब शुरुआत में ह्यूमन बींग्स आए नहीं थे तो उसी समय ये आइस एज था। आइस एज पे बर्फ युग में जो ओल्ड Stone Age palaeolithic शुरू हुआ था।
और पेलियोलिथिक के जो लोग होते हैं वो नेग्रिटो रेस में आते हैं। नेग्रिटो रेस में इनको ना खेतीबाड़ी पता था, ना कुछ ज्ञान ज़्यादा था, ज़्यादा कुछ ज्ञान नहीं था, बस एक चीज़ जरूर पता था, आग के बारे में, फायर। आग कैसे लगाना है इनको पता था। कैसे? क्योंकि पत्थर से पत्थर छेड़छाड़ करके अपना आग लगा दी <laughs> तो आग मिल गया। मैं समझाने के लिए बोल रहा हूँ। तो आग कब डिस्कवर हुआ था, ध्यान रखना है पेलियोलिथिक एज पे। और ये प्रस्तर युग में कौन सा कौन सा मेटल यूज कर रहे थे, कौन सा मेटल तो ज्ञान नहीं था, मेटल नहीं, मैं ये बोल रहा हूँ जो कौन से वीपन्स जो होता है पत्थर का व्यवहार कर रहे थे ये लोग, एक्सेस यूज कर रहे थे, ब्लेड्स यूज कर रहे थे, चॉपर्स यूज कर रहे थे, कई सारे पत्थर का बनाया हुआ टूल जो है यूज कर रहे थे। ठीक है, अगर मैंने बीच में बोल दिया कॉपर जो निकल गया मुंह से, उसके बारे में थोड़ा सा बोल देता हूँ। कॉपर जो है ना, वो पहला मेटल है जो पहले पहला मेटल आदमी यूज किया, ह्यूमन बींग्स यूज किया, जो आगे जाके हम लोग पढ़ेंगे, वो था कॉपर। मैं ऐसे मुंह से निकल गया कॉपर, तो कॉपर के बारे में मैं आप थोड़ा आपको थोड़ा समझा दिया। हाँ, एक चीज़ है आपको ध्यान रखना है, ये Stone Age में कॉपर आएगा। कैसे आएगा? जब ये तीनों जो पेलियोलिथिक, मेसोलिथिक, नियोलिथिक तीनों खत्म हो जाएगा, जब कॉपर Stone Age आएगा, तब हम लोग डिस्कशन करेंगे कौन सा मेटल पहले ह्यूमन बींग्स आदमी यूज किया था, वो था कॉपर। इसमें भी है वो कॉपर, लेकिन अंत में है, मैं शुरू से ऐसे बता दिया आपको, ध्यान रखिएगा। तो हम लोग पेलियोलिथिक एज के बारे में डिस्कशन कर रहे थे। ये कौन से एरा में जाता है? आइस एज में जाता है। कौन से रेस में जाता है? नेग्रिटो रेस में जाता है। और इनको कौन सा पता था, कौन सा ज्ञान था? खेतीबाड़ी तो पता नहीं था, क्या पता था? आग के बारे में, आग के बारे में उनको पता था। ये चीज अगर ध्यान रख दे तो हो जाएगा। <clears throat> और एक पॉइंट है, इनको ना ये हंटिंग मतलब शिकार करके, जो पशु पक्षी होता है हंटिंग करके वो मतलब अपना खाना पीना कर रहे थे ये लोग। फूड भी गैदर कर रहे थे, फूड को एक जगह इकट्ठा करना, इनसे सीखिए आप। अभी भी हम लोग फूड गैदरिंग करते हैं, फ्रिज में रखते हैं, कहीं पर रखते हैं, है कि नहीं? तो इनको ही पता, हाँ खेतीबाड़ी पता नहीं था, आगे जाके खेतीबाड़ी पता चलेगा, हम लोग डिस्कशन करेंगे न्यूलिथिक एज में था। ठीक है, ये था आपका पेलियोलिथिक एज।
अभी हम लोग मेसोलिथिक एज के बारे में डिस्कशन करेंगे। मतलब मेसो मतलब क्या है? मिडिल होता है, बीच वाला जो स्टोन, Stone Age है, ठीक है, मध्य प्रस्तर युग बोल सकते हैं आप। मेसोलिथिक Stone Age के बारे में डिस्कशन करेंगे। पहला पॉइंट है, ये जो टूल्स यूज कर रहे थे, माइक्रो टूल्स, छोटा छोटा टूल्स यूज कर रहे थे, इसको इसलिए कहते हैं माइक्रोलिथ्स। लिथ्स का मतलब क्या होता है? स्टोन। माइक्रो का मतलब क्या होता है? छोटा। मैक्रो बड़ा होता है, माइक्रो जो होता है छोटा होता है। तो ये छोटा छोटा टूल्स पत्थर से, पत्थर से बनाते थे ये लोग, इसलिए इनको माइक्रोलिथ्स कहते हैं। हाँ, पेलियोलिथिक वाले बड़ा बड़ा स्टोन में बनाते थे टूल्स, इसलिए उनको पेलियोलिथिक वालों को कहते हैं क्वार्जाइट मैन। क्या कहते हैं? क्वार्जाइट मैन, क्योंकि बड़ा बड़ा टूल्स जो यूज कर रहे थे पत्थर से यूज कर रहे थे। मेसोलिथिक वाले को क्वार्जाइट मैन नहीं कहते हैं, ध्यान रखिएगा। क्वार्जाइट मैन जो है पेलियोलिथिक एज को कहते हैं, मतलब old stone age, very old stone age में जो लोग रहते थे उसी जमाने में, उनको कहते हैं क्वार्जाइट मैन, पेलियोलिथिक वालों को, ठीक है। और एक बात है, ये यहाँ पे डोमेस्टिकेशन एनिमल्स, मतलब घर पे जैसे हम लोग कुत्ते बिल्ली रखते हैं शौक से, तो वो यहाँ पे शुरू हो गया। कब शुरू हो गया? मेसोलिथिक टाइम पे, बीच वाला Stone Age में। हाँ, एक चीज है यहाँ पे मछली कैसे पकड़ना, फिशिंग, और फिर फूड गैदरिंग करना, ये भी फूड गैदरिंग पता था इनको। और क्या करना है, हंटिंग, शिकार कैसे करना, ये सारे चीज इनको पता था। और मेसोलिथिक जो एज होता है ये कौन से एरा को बिलोंग करता है? होलोसिन। कौन सा? होलोसिन। इससे पहले हम लोग पेलियोलिथिक जो पढ़े थे वो कौन से एरा को, कौन से युग में बिलोंग करता है? वो होता है आइस एज, बर्फ एज, पेलियोलिथिक वाला। मेसोलिथिक जो अभी डिस्कशन कर रहे हैं ये होलोसिन पीरियड जो होता है उनको उसी समय ये डेवलप हुआ था। कौन सा? मेसोलिथिक। क्लियर हो गया। अभी हम लोग डिस्कशन करेंगे लास्ट वाला न्यूलिथिक एज और नियोलिथिक एज और न्यू Stone Age, नया प्रस्तर युग। नया प्रस्तर युग जो होता है बहुत मतलब इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि यहाँ जो इंसान खेतीबाड़ी शुरू कर दिए, मतलब एग्रीकल्चर इनको पता था। जैसे मान लीजिए रागी बोल सकते हैं, दाल, बहुत सारे चीज़ है, ये सब फ्रूट्स वगैरह, ये सब खेतीबाड़ी कर रहे थे नियोलिथिक टाइम पे, ठीक। और क्या है, विलेज, जैसे गांव, गांव जो होता है ना, विलेज कम्युनिटी, ये विकसित होने लगा, लोग गांव में रहने लगे। और क्या है, ये लोग जो है ना, एक चीज़ इनको पता नहीं था, मैं बता बताता हूँ इनको ना, जो क्या कहते हैं, उम, पोटरी पता था, क्या पता नहीं था ये बताऊंगा, पोटरी पता था। पोटरी का मतलब होता है जो मिट्टी का बर्तन होता है वो हाथ से बनाते थे। और कुछ चीज़ें जो होता है व्हील, मतलब व्हील जो होता है बाद में व्हील में भी, व्हील में इस्तेमाल करके वो मिट्टी का जो भी बर्तन है, जो भी टूल्स है, वो सब बनाते थे ये लोग, ठीक है। पहले जो पोटरी होता है, मिट्टी का जो सामान बना रहे थे वो आज भी मिट्टी का सामान हम लोग यूज कर रहे हैं, थोड़ा बहुत कर रहे हैं। तो मिट्टी का जो सामान है, बर्तन है, जो भी है, वो सब हाथ में किया जाता था, बाद में जाके चरखा या व्हील उससे बनता था, ठीक है। ये लोग खेती बाड़ी किए। हाँ, एक चीज़ और है, यहाँ पे भी डोमेस्टिकेशन मतलब घर पे अपना गाय, भैंस, जो डॉग, इनको भी क्या किया गया, पालने लगे। मतलब डोमेस्टिकेशन यहाँ पे भी था, मेसोलिथिक में था और नियोलिथिक में था, ठीक। ये था आपका Stone Age के बारे में। अभी हम लोग डिस्कशन करें क्या क्वेश्चन आ सकता है। क्वेश्चन ये आ सकता है, फायर, आग कब पता चला? पेलियोलिथिक एज, मतलब बहुत ओल्ड Stone Age में पता चला। क्वेश्चन ये आ सकता है, क्वार्जाइट मैन किसको कहते हैं? क्वार्जाइट, क्वार्ज का मतलब होता है स्टोन। तो पहले कौन था? Palaeolithic, very old Stone Age. तो क्वार्जाइट मैन किसको कहते हैं? पेलियोलिथिक टाइम पे जो इंसान रहते थे, लोग रहते उनको कहते हैं। माइक्रोलिथ, छोटा छोटा पत्थर का टूल्स कब यूज करना शुरू हो गया? ये हो गया मेसोलिथिक टाइम पे। कब खेतीबाड़ी शुरू हुआ? ये नियोलिथिक टाइम पे, नया प्रस्तर युग के टाइम पे शुरू हुआ। कब पहली बार, कब पहली बार जो पशु पक्षियों को मतलब घर पे शौक से रखने लगे, ये रखिएगा मेसोलिथिक टाइम पे। कब विलेज कम्युनिटी शुरू हुआ? ये नियोलिथिक टाइम पे। कब जो क्या कहते हैं उसको, जो क्या कहते हैं, आ, मैं एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, जो क्या, जो मछली पकड़ना, ये वाला चीज़ कब शुरू हुआ? भले ही आएगा नहीं, लेकिन ध्यान रखना चाहिए, मेसोलिथिक टाइम पे शुरू हुआ था। मैं समझता हूँ ये चीज़ आपको क्लियर हो गया होगा। Thank you for watching Bikash Academy.